क्या Apple Company ने India के साथ भेदभाव किया है? क्या Apple Company ने India की इंसल्ट की है? क्या ओलंपिक्स जहां पर दूसरी कंट्रीज के साथ साथ India ने भी अच्छा परफॉर्म किया, Apple Company India को इग्नोर करती नजर आई है? India जो उनका सबसे बड़ा मार्केट है, सबसे बड़ा कंज्यूमर बेस यहाँ पर है, उसके बावजूद क्यों Apple Company ने India को साइडलाइन किया है, ये बहुत बड़ा सवाल है। एक्चुअली ये इशू उठाया है एक्टर Anupam Kher ने। Anupam Kher जो इस वक्त न्यूयॉर्क में हैं, अपने प्रोजेक्ट्स की वो शूटिंग वहां पर कर रहे हैं। इसी दौरान उन्होंने न्यूयॉर्क के एक एप्पल स्टोर को विजिट किया, जहां पर एप्पल की नई वॉचेस आई है और ये वॉचेस उन्होंने ओलंपिक थीम पर निकाली है और कई सारी कंट्रीज़ के फ्लैग्स पर उन्होंने इन वॉचेस में वॉलपेपर और स्ट्रैप्स दिए हैं। ऐसे में Anupam Kher को सभी कंट्रीज़ की वॉचेस दिखी, लेकिन India की एक भी वॉच नहीं दिखी। यही सवाल Anupam Kher ने Apple Company से पूछा कि India आपका इतना बड़ा कस्टमर बेस होने के बावजूद क्यों आपके इस वॉच कलेक्शन में India के फ्लैग वाली वॉच नहीं है। Anupam Kher की इस पोस्ट को काफी लोगों ने पसंद किया है, उनकी बात से लोग सहमत है। एक शख्स ने कहा, एप्पल का कोई भी प्रोडक्ट लॉन्च होता है सबसे पहले एडवांस बुकिंग India में ही हो जाती है। हम एप्पल का इतना बड़ा कस्टमर बेस है, उसके बावजूद ये कंपनी हर समय भेदभाव करती है, ये कंपनी बहुत मीन है। एक और यूजर ने कहा, status सिंबल के नाम पर फॉरेन एंटीनेशनल कंपनी के प्रोडक्ट्स को खरीदना बंद करो। जाहिर सी बात है एप्पल बहुत महंगा ब्रांड है, लेकिन India में status सिंबल माना जाता है। एक और यूजर ने कहा, ये लोग अभी तक हमको थर्ड वर्ल्ड कंट्री की तरह ही ट्रीट करते हैं, इन्हें ये नहीं मालूम कि इनके प्रोडक्ट की सेल का 30% अकेला India ही कंज्यूम करता है। तो एक यूजर कहता है कि आप सही कह रहे हैं, लेकिन शायद आप गलत स्टोर में हैं, हो सकता है कि India के स्टोर में इंडियन फ्लैग वाली वॉचेस जो है वो रखी जाए। वेल, आपको बता दें कि ऑलरेडी Anupam Kher जो है वो न्यूयॉर्क के स्टोर में है और वहाँ पर दूसरे देशों की वॉचेस तो थी, ऐसे में सिर्फ India की नहीं थी, इसीलिए इशू उठाया गया है। वेल, आपको क्या लगता है, एप्पल ने ऐसा नहीं करके क्या India के साथ भेदभाव किया है? क्या इंडियंस को सोचना चाहिए एप्पल के प्रोडक्ट्स में इन्वेस्ट करने से पहले, या फिर इन छोटी-मोटी बातों को इग्नोर करते हुए जो बेहतर है, जिनकी क्वालिटी अच्छी है, वही प्रोडक्ट्स खरीदने चाहिए? क्या लगता है आपको? कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करें।